Hello friends, easy to cook में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं matar kulcha recipe. ये बहुत ही फेमस स्ट्रीट स्टाइल फूड है और इसे आप आसानी से घर पे बना सकते हैं। साथ ही ये खाने में भी बहुत स्वादिष्ट लगती है। matar kulcha बनाने के लिए सबसे पहले ये सफ़ेद वाला मटर यानी कि वाइट मटर को सोक कर ले लगभग छः से सात घंटे, या फिर आप इसे ओवरनाइट सोक कर सकते हैं। अब इसमें हम डालेंगे ये नमक और थोड़ा सा हल्दी पाउडर। इसके बाद हमें इसमें लगानी है लगभग पाँच से छः सीटी ताकि जो मटर है वो अच्छी तरह से उबल जाए। तो जब तक मटर उबल रहा है इस बीच में बाकी की तैयारियाँ कर लेते हैं। तो सबसे पहले कढ़ाई में डालें दो चम्मच तेल। इसके बाद इसमें हम डालेंगे एक हरी मिर्च, एक चॉप्ड किया हुआ प्याज। दोनों इंग्रेडिएंट्स को हल्का सा फ्राई कर ले ताकि जो प्याज का कच्चापन है वो चला जाए। अब इसमें हम डालेंगे आधा चॉप्ड किया हुआ टमाटर। टमाटर को भी बाकी इंग्रेडिएंट्स के साथ मिला लें और इसमें थोड़ा सा ये onion ginger garlic paste आप डाल दें। यहाँ पर मैंने एक प्याज और थोड़ी सी लहसुन की कलियाँ और एक मीडियम साइज़ ginger यानी कि अदरक को पीस लिया था। सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से मिला लें और इसे दो से तीन मिनट तक कुक कर लें। अब इसमें हम डालेंगे नमक, थोड़ा सा ये हल्दी पाउडर। नमक और हल्दी पाउडर हमने मटर में भी डाला है तो थोड़ा सा ध्यान से डालें। एक चम्मच ये कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर और इसके साथ ही हम इसमें डालेंगे ये jeera powder. तो बस सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से मिला लें। मसाले को कढ़ाई में चिपकने ना दे वरना ये जल जाएगी। और इसे आप दो से तीन मिनट तक कुक कर लें। तो इसी बीच ये मटर भी तैयार हो गई है। मटर को थोड़ा थोड़ा इस तरह से स्मैश कर लें ताकि जो matar kulcha बनेगी वो थोड़ी सी गाढ़ी ही बनती है, तो उसे हमें इस तरह से बनाना है। तो इस बीच में आप देखिए जो मसाला है वो तैयार हो गया है। मसाले के किनारे से ये तेल निकल रहा है। तो अब इसमें हम डाल देंगे ये उबला हुआ मटर। सारे इंग्रेडिएंट्स के साथ अच्छी तरह से मिला लें, ये देखिए इस तरह से। और फिर इसे आप पाँच से दस मिनट तक धीमी आंच पे आपको पका लेना है। तो यहाँ पर इसमें ये उबाल आ गया है। तो ये ऊपर से मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा chaat masala powder, थोड़ा सा pepper powder डाल देंगे, काली मिर्च का पाउडर फ्लेवर के लिए, और इसके साथ ये गरम मसाला पाउडर। तो बस अब ये जो matar kulcha है ये बिल्कुल तैयार हो गया है, यानी कि लगभग तैयार ही है अब ये।
तो इसे आप ढक लें और इसे तीन से चार मिनट तक के लिए पका लें। तो चलिए चार से पाँच मिनट हो गए हैं, एक बार देख लेते हैं क्या हाल है। खुशबू तो बहुत ही अच्छी आ रही है। साथ ही आप देख सकते हैं कि ये ग्रेवी भी अब लगभग तैयार हो गई है। अगर आपको धनिया पत्ता पसंद है तो इस स्टेज में आप थोड़ा सा धनिया पत्ता भी डाल सकते हैं। तो ये देखिए, ये matar kulcha कुछ ऐसे ही दिखेगा। तो बस अब इसे हम सर्व कर लेते हैं। तो गर्मा गर्म matar kulcha यहाँ पे हमने सर्व कर लिया है। अब इसमें थोड़ा सा नींबू का रस डालेंगे ऊपर से और इसे बाकी चीज़ों के साथ गार्निश कर लेंगे। तो गार्निशिंग के लिए यहाँ पर मैं इस्तेमाल कर रही हूँ टमाटर के स्लाइसेस का। थोड़ा सा प्याज डाल देंगे, ये देखिए, तो चॉप्ड किया हुआ प्याज और इसके साथ थोड़ी सी हरी मिर्च। अगर आपके पास धनिया पत्ता है तो आप इसमें धनिया पत्ता भी डाल सकते हैं। मेरे पास फ़िलहाल है नहीं तो मैं इसमें नहीं इस्तेमाल कर रही हूँ। ऊपर से थोड़ा सा सेब डाल दिया हमने। तो बस ये जो matar kulcha है ये खाने के लिए बिल्कुल तैयार है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको आज की ये रेसिपी पसंद आई है तो रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और मुझे मेरे कमेंट सेक्शन में ये बताएँ कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। अगर आपको हमारे videos पसंद आते हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।